Hello everyone, welcome to iquanta. स्वागत है आप सभी लोगों का। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UNESCO creative cities list 2023 आ गई है, जिसमें दुनिया भर के 55 सिटीज को शामिल किया गया है। और आप सभी लोगों के लिए काफ़ी खुशी की बात है, ढेर सारी बधाई आप सभी भारतीयों को कि Gwalior और Kozhikode दो सिटीज को शामिल किया गया है UNESCO के क्रिएटिव सिटीज लिस्ट में। तो क्या होती हैं ये क्रिएटिव सिटीज लिस्ट? ये ऐसे शहर होते हैं जो काफ़ी एंशिएंट टाइम से या not ancient time, medieval, medieval आपका मेडिवल या मॉडर्न पीरियड के समय से ही, मतलब 100-200 साल वाले में एक इनका कोई इतिहास बेहतर रहा हो, चाहे वो म्यूजिक के क्षेत्र में हो, चाहे वो लिटरेचर के क्षेत्र में हो, या किसी भी ऐसे क्षेत्र में हो जो देश को गौरव दिला सके, ठीक है, देश को एक ऊंचे प्लेटफॉर्म पे ले जा सके विश्व स्तर पर, जिसका कोई एक पहचान हो सके। तो उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए Gwalior में जो आप देखते आए हो, सुनते आए हो, Gwalior घराना, ठीक है, अगर देखा जाए जितने भी म्यूजिक के घराने वगैरह हैं सब Gwalior घराने की ही ओरिजिन है, उन्हीं से ही सारे घराने उत्पन्न हुए हैं। तो उसी Gwalior घराने को ध्यान में रखते हुए क्रिएटिव सिटीज लिस्ट 2023 में जगह मिली है Gwalior सिटी को, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है Kozhikode, जो कभी कालीकट के नाम से जाना जाता है। जब पहली बार आया कोई वास्को डी गामा भारत की धरती पे कदम रखा तो कालीकट नामक बंदरगाह पे, वही कालीकट का नया नाम है आपका Kozhikode. तो Kozhikode को किस कैटेगरी में इस लिस्ट में शामिल किया गया है, वो है आपका किसके, लिटरेचर के क्षेत्र में, ठीक है ना। लिटरेचर में काफी योगदान देखा गया है कि सदियों से आप समझ ही सकते हैं, यहाँ पे एक से एक जर्नलिस्ट, एक से एक आपके बड़े-बड़े राइटर, बड़े-बड़े पोएट, तो लिटरेचर साहित्य के क्षेत्र में बहुत बड़ा रोल है इसका। तो इसको क्रिएटिव सिटी की लिस्ट में किसको, Kozhikode को लिटरेचर में, Gwalior को म्यूजिक घराने के रूप में म्यूजिक के क्षेत्र में रखा गया। तो काफी सदियों से आपको पता ही होगा, तानसेन का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, जो नवरत्नों में से एक हुआ करते थे आपके अकबर के दरबार में, तो उन्हीं का बर्थ प्लेस भी आपका Gwalior ही है। तो वही यहाँ पे ये ज्वाइन किए थे एज अ मेंटर, ठीक है, Gwalior घराने को। और आगे चल के आपको पता है कि म्यूजिक के कितने बड़े सम्राट बने। और सबसे बड़ी बात है कि बैजू बावरा वगैरह का भी नाम आपने सुना होगा, तो इसी घराने से संबंध रखते हैं। तो इसी के बारे में हम थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन ले लें, बाकी काफी हद तक आपको बता दिए हैं। तो UNESCO cities creative cities network का ये लोगो वगैरह है UNESCO की तरफ से, ये भी देख सकते हैं, पहचान जाएंगे।
तो बात हम करने वाले हैं इन सब बातों को, तो वही है, सारी लिस्ट आई आपकी, लगभग 55 नए सिटीज को शामिल किया गया, 350 प्लस सिटीज अभी तक इस लिस्ट में शामिल हो चुकी हैं। तो इस बार की जो लिस्ट आई है 55 न्यू सिटीज आई हैं अराउंड द वर्ल्ड, जिसमें इंडिया से दो सिटीज शामिल हुई हैं, एक Gwalior है, एक आपका Kozhikode है। तो नाम आप याद रखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे केरला किस स्टेट में है, ये भी एक क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। अभी हाल ही में UNESCO के क्रिएटिव सिटी लिस्ट में नाम शामिल हुआ Kozhikode का, तो किस स्टेट में है? केरला, तमिलनाडु, ठीक है, कर्नाटका, तो सब मिलते जुलते हैं, तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, गलत करके नहीं आना है, ठीक है। फिर Kozhikode का पुराना नाम, ये भी एक क्वेश्चन बनता है आपके पीएससी में, या अदर आपके स्टेट एग्जाम्स हो गए, या आपके वनडे कोई एग्जाम हो गए, या आफ्टर ट्वेल्थ के एग्जाम हो गए, कई सारे जितने भी एग्जाम जहाँ पे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन की जरूरत हो, तो Kozhikode का पुराना नाम क्या था, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एक तो ये आपका प्रश्न यहाँ पे बन जाएगा। फिर उसके बाद इंफॉर्मेशन यहाँ पे हम और क्या लेंगे यहाँ पे इसके बारे में, their strong commitment to harnessing culture and creating a part of the development strategies and displaying innovative practice in human-centered urban planning। ठीक है, मतलब एक तरीके से क्या होगा, किस तरीके से आपकी अर्बन प्लानिंग, ह्यूमन सेंटर्ड जो अर्बन प्लानिंग होती है, उनको एक इनोवेटिव, अब जैसे डिक्लेयर हो जाता है कोई सिटीज वगैरह ना, उसके लिए फंडिंग होती है, दुनिया के चेहरे के सामने आ जाता है एक तरीके से देखा जाए तो टूरिस्ट वगैरह आना शुरू कर देते हैं, लोग देखना शुरू कर देते हैं, तो वो और एक तरीके से उसका डेवलपमेंट किया जाता है, ठीक है, क्योंकि अब एक तरीके से रिकग्निशन वगैरह मिल जाता है, ठीक है। फिर और बाकी कौन-कौन से देखिए, अपने देश के अलावा और कौन-कौन सी ऐसी सिटीज हैं जो शामिल हुई हैं अपने एक यूनिक कामों के लिए, ठीक है ना। तो ये Bukhara for crafts and folk art के कैटेगरी में इसको जगह मिला है इस शहर को। फिर एक है कैसाब्लांका, ठीक है, फॉर मीडिया आर्ट्स। काठमांडू के लिए भी देखो जगह मिला है, काठमांडू को भी, क्या काठमांडू, हाँ, फॉर फिल्म्स के लिए, ठीक है ना, फिल्म्स वगैरह के लिए। Rio de Janeiro for literature and Ulan Bator for crafts and folk arts among the 15 cities, ठीक है। तो ये बाकी के शहरों में है जो 55 देशों को लिस्ट मिली है। अभी तक लगभग 350 शहरों को शामिल किया जा चुका है इस कैटेगरी में, ठीक है। फिर उसके बाद बैजू बावरा और तानसेन का नाम अभी देखो हमने लिया, जो आपके Gwalior घराने से संबंध रखते हैं। तो शुरू से ही राजा मान सिंह का नाम आपने सुना होगा, सिंधिया परिवार का सुना होगा, जो शाही परिवार वगैरह हुआ करते थे, काफी संरक्षण मिलता था इस घराने को, और उन्हीं की सबकी बदौलत धीरे धीरे चीजें आगे बढ़ती गई। आज भी देखिए एग्जिस्ट कर रहा है और फाइनली UNESCO के लिस्ट में शामिल कर दिया गया है, ठीक है ना। तो ये आपका Kozhikode और उसके साथ साथ Gwalior घराने का ये पिक्चर वगैरह है। तो ये काफी आपके लिए इंफॉर्मेटिव बात हो सकती है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। क्वेश्चंस बन सकते हैं प्रीलिम्स में, मेंस में या वनडे एग्जाम्स के फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन कहीं से भी कैसे भी, ठीक है। तो आपको प्रिपेयर रहना है और अपनी इन्फॉर्मेशन को अपडेट रखनी है। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे भी आप सभी को अपडेट वगैरह मिलता रहे। बने रहिए हमारे साथ। Thank you to all of you, good luck, take care.